दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि Online Passport हम कैसे बनवा सकते हैं। Passport बनाने के पूरी प्रक्रिया के बारे में हम जानेंगे। तो दोस्तों Passport एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिस डॉक्यूमेंट के थ्रू आप जो है किसी भी किसी भी दूसरे देश में ट्रैवल कर सकते हैं। इसको दूसरे देश में जाने के लिए हमें जो है एक भारतीय Passport चाहिए होता है अगर आप एक इंडियन हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा पूरे स्टेप्स कि किस तरीके से आप जो है अपना अपना Passport बनवा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Passport बनवाने के लिए सबसे पहले जो है आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा। सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है आपको ऑनलाइन जो है एक फॉर्म Online फॉर्म फिल करना पड़ता है। ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल होगा उस टॉपिक पर मेरे चैनल पर ऑलरेडी एक वीडियो बनी हुई है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट ये लगा हुआ है दोस्तों। एंड वीडियो के एंड में जब आप पहुंचेंगे तो वहां पे भी आपको वो वीडियो देखने को मिल जाएगी कि किस तरीके से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। इसमें जो है अप्रॉक्सीमेटली 1500 का कॉस्ट जाता है, फीस जाती है और अभी आने वाले टाइम में हो सकता है फीस बढ़ जाए। फर्स्ट स्टेप तो हो गया हमारा ऑनलाइन फॉर्म भरना। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है दोस्तों, जब हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो वहां पर हमें अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है सेवा केंद्र का। तो दोस्तों जब भी आप अपॉइंटमेंट ले लेंगे तो जो भी डेट मिलेगी और जो भी टाइम मिलेगा उस डेट और टाइम को आपको Passport सेवा केंद्र जाना होगा और वहां पर पहुंचने के बाद आपको जो है आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट शो करने होते हैं एंड साथ ही वहां पर आपकी एक लाइव फोटो कैप्चर की जाती है। तो बिल्कुल तैयार होकर जाए, नहा धोकर जाए, वहां पर आपकी लाइव फोटो, जो भी फोटो कैप्चर होगी वही फोटो जो है Passport में छपकर आएगी, तो इस चीज का ध्यान रखें। उसके बाद दोस्तों ये यहाँ पे जो है सेकंड स्टेप आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप घर आ जाएंगे और उसके बाद दोस्तों थर्ड स्टेप होता है पुलिस वेरिफिकेशन। थर्ड स्टेप के अंदर पुलिस वेरिफिकेशन एक जो है Passport वेरिफिकेशन ऑफिसर जो है आपके घर पर आएंगे। जब आप जो है Passport सेवा केंद्र से फोटो खिंचा के घर पर आ जाते हैं तो उसके लगभग सात से दस दिनों के बीच में जो है घर पर वो आ जाते हैं वेरिफिकेशन के लिए। वेरिफिकेशन के समय पे जो है आपको आपके दो पड़ोसियों की आईडी देनी पड़ेगी विद सिग्नेचर और फ़ोन नंबर के साथ। साथ ही साथ आपको आपके घर का बिजली का बिल या एड्रेस प्रूफ में और आ, पानी का बिल या फिर जो है आ, गैस कनेक्शन का बिल दे सकते हैं। साथ ही साथ आपके जो डॉक्यूमेंट वहाँ लिए गए थे उनकी कॉपीज़ दी जाएगी आपकी, और तो सारे डॉक्यूमेंट्स वो डिमांड करेंगे। अगर आपके कोई डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी वगैरह यानी कि एक आध पॉइंट का कमी वगैरह है तो थोड़ा बहुत आप पेमेंट दे के भी वो क्लियर करवा सकते हैं वहीं पर ही। आप जो है उन्हें सारे डॉक्यूमेंट्स दे देंगे और वो पुलिस वेरिफिकेशन क्लियर कर देंगे। बाय चांस कोई प्रॉब्लम है, छोटी मोटी कोई दिक्कत है किसी डॉक्यूमेंट में तो आप समझ सकते हैं उसे क्लियर कैसे करवाना पड़ता है, तो वो भी क्लियर कर, कर लेंगे आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
उसके बाद जो दोस्तों थर्ड स्टेप कंप्लीट हो गया, उसके बाद फोर्थ स्टेप होता है दोस्तों, जो Passport है वो बाय कुरियर आएगा। तो उसके लिए आपके पास जब पुलिस वेरिफिकेशन क्लियर हो जाती है, तीन से चार दिन में जो है पुलिस वेरिफिकेशन की रिपोर्ट Passport ऑफिस में सबमिट हो जाती है। उसके बाद जो है दोस्तों आपके पास जो है स्पीड पोस्ट का नंबर, स्पीड पोस्ट के द्वारा जो है Passport आपका बाय कुरियर घर पे आता है, तो स्पीड पोस्ट का नंबर आ जाएगा। स्पीड पोस्ट से आप ट्रैक कर सकते हैं कि आपका Passport अभी कहाँ है, कौन से पोस्ट ऑफिस में है और कब तक आ जाएगा, उसमें आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका Passport आपके हाथ में आ जाएगा बाय कुरियर। तो ये है कंप्लीट प्रोसेस। इस तरीके से जो है आपका पूरा कंप्लीट Passport बनता है। इसके अंदर जो खर्चा है वो 1500 के अप्रॉक्स है और जो id proof है वो आपका Aadhaar card, PAN card, Aadhaar card आपका एड्रेस प्रूफ के तौर पर और पैन कार्ड आपका डेट ऑफ बर्थ के तौर पर। और भी सारे डॉक्यूमेंट्स जो है उनकी लिस्ट जो है मैं अभी आपके सामने रख दे रहा हूँ कि एड्रेस प्रूफ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यूज़ कर सकते हैं, ये देख सकते हैं आप, ये रही लिस्ट। और डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यूज़ कर सकते हैं, ये देख रहे हैं आप, ये वाली ये है लिस्ट। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना Passport बनवा सकते हैं। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।